माल्दीव के राष्टपती मुहम्मद मुईजू चीन के साथ मिलकर भारत विरोधी चाल चलने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं हाली में खुलासा हुआ कि माल्दीव में एक नहीं बलकि चीन के दो दो जासूसी जहाज मौजूद हैं चन दिनों पहले चीनी जासूसी जहाज जियांग यांग होंग 03 माल्दीव की जल सीमा में दाखिल हुआ था इस जहाज के माल्दीव पहुँचने के बाद पता चला कि सिलाके में पहले से ही एक और चीनी जासूसी जहाज मौजूद है सैटलाइट ट्रेकिंग डेटा से पता चला कि चीनी कृशी मंत्रालाई से जुड़ा येलोशी फिशरीस रिजर्च इंसिट्यूट है जिसके लैन हाई 101 या बिलू ओशन 101 जहाज ने माल्दीव शेत्र में कोईने से ज्यादा का समय बिताया है माल्दीव के अधादू न्यूस के मुकाबिक सैटलाइट ए आई एस ट्रेकिंग के आधार पर पाया गया कि दूसरा चीनी जहाज माल्दीव के पश्चिम में हिन महासागर में उसी पैटर्ण में यात्रा कर रहा है अनुसंदान जहाज आम तोर पर अनुसंदान करने के लिए खास पैटर्ण में चलती हैं ये जहाज 21 नवंबर 2020 को चीन के किंग दाओ मंदरगा से रवाना हुआ था ट्रेकिंग डेटा से पता चलता है कि तब से जहाज ने कई मौकों पर माल्दी विशेश आर्थिक शेत्र की करीब 70 मिल की यात्रा की हाला कि 5 दिसंबर 2023 के बाद जहाज आम तोर पर इस्तिमाल की जाने वाली ट्रेकिंग साइटों पर दिखाई नहीं दे रहा था संभावना है कि जहाज ने अपने ट्रेकिंग सिस्टम को बंद कर दिया है रिपोर्ट में तो ये भी बताएगा कि लेन हाई 101 माले में पोर्ट कॉल के लिए आने वाला था वो माल्दीव के विशेश आर्थिक शेत्र का चक्कर लगा रहा है इस जहाज ने तीन मौकों पर माल्दीव EEZ में प्रवेश किया मतस्य विज्ञान और सर्वेक्षन के लिए इस्तिमाल के जाने वाला जहाज लैन हाई 101 करीब 85 मीटर लंबा है दावा है कि इस जहाज का इस्तिमाल 2019 से Yellow Sea Fisheries Research Institute कर रही है ये 3289 टन का जहाज वर्तमान में चीनी वेड़े में मतस्य पालन अनुसंधान के लिए उप्योग किये जाने वाला सबसे बड़ा जहाज है जहाज को पीले सागार और वहोई सागार में मतस्य पालन अनुसंधान के लिए डिजाइन किया गया था लेकिन ये सुदूर समुद्र में भी शोद करने की ही शमता रखता है चीन का सबसे आधुनिक मतस्य अनुसंधान पोत लेन हाई 101 एक लेबार्टरी और मॉडर्न मशिनरी से बना हुआ है जिसको प्योग समुद्री जीवन और पानी के नीचे इलाके का सर्वेक्षन करने के लिए किया जाता है जहाज में एक इको साउंड प्रणाली पर सीनिंग उपकरन और एक सोनार स्कैन प्रणाली लगी ही है NBT Online के रपोर्ट